Assalamu alaikum my dear students. Hope you all are fine and safe. Uh, dear students, uh, today we are going to study a topic from class 3rd EVS book and uh, the name of the topic is members of a family. <clears throat> My dear student आज का जो टॉपिक है छोटे बच्चों के लिए है Class 3rd की ईवीएस बुक से लिया गया है और आज के टॉपिक का नाम है मेंबर्स ऑफ ए फैमिली यानी कि हमारी फैमिली में कितने मेंबर्स होते हैं और उनको इंग्लिश में क्या बोलते हैं तो वही हम आज पढ़ेंगे। सो प्यारे बच्चों, पहला जो है grandfather G R A N D grand F A T H E R father grandfather बोलते हैं हम दादा को, ठीक है? तो दूसरा है grandmother G R A N D grand M O T H E R grandmother हो गया दादी, ठीक है? नाना नानी ऐसे ही नाना को हम ग्रैंड फादर बोलेंगे और दादा को भी, और नानी को भी ग्रैंड मदर दादी को भी, ठीक है? उसके बाद है father F A T H E R father father हम किसको बोलते हैं? अपने पापा को, जो हमारा बाप होता है उसको हम फादर बोलते हैं। दूसरा है M O T H E R mother mother बोलते हैं माँ को, ठीक है? फिर है fifth brother B R O T H E R brother brother बोलते हैं बाई को। उसके बाद है sister S I S T E R sister sister किसको बोलते हैं? बहन को। फिर उसके बाद हो गया uncle U N C L E uncle uncle हम बोलते हैं अपने चाचा को या मामू को। तो उसके बाद है aunt A U N T चाची या मामी जो होगी उसको हम आंट बोलेंगे। अब एक और है, जैसे कि आपकी चचेरी बहन या ममेरी बहन, उसको हम बोलेंगे cousin C O U S I N cousin S I S T E R sister cousin sister cousin sister किसको बोलते हैं? चचेरी या ममेरी बहन को। और एक है कज़न ब्रदर यानी कि चचेरा या ममेरा भाई। आया समझे बच्चों? तो ऐसे ही ये जो है, ये आप अपनी नोटबुक पे लिखोगे और इसको याद करोगे। मैं ये रिपीट करती हूँ। Grandfather grandmother father mother brother sister uncle aunt cousin sister cousin brother.